जय हिंद दोस्तों, welcome to Priyanka Yadav UP police. Priyanka Yadav UP police YouTube channel में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आप सभी लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी तैयारी भी कर रहे होंगे। जैसा कि दोस्तों आप सभी लोग मैम के हर एक वीडियो में आप लोग यही पूछा करते हैं कि UP police radio operator का एग्ज़ाम कब होगा, UP police Workshop असिस्टेंट का एग्ज़ाम कब होगा और लेखपाल VDO Re-Exam, इन सभी एग्ज़ाम्स के बारे में आप लोग हमेशा कमेंट करके पूछा करते हैं मैम से। और जैसा कि दोस्तों सबसे पहले आपको बता दें कि ये इवेंट मैम के लिए ही बनाया गया था, लेकिन मैम को इतनी व्यस्तता होने के कारण वो आपको वीडियो में आपको जानकारी नहीं प्रोवाइड करा सकी। तो दोस्तों उसी जानकारी को हम आप लोगों के बीच साझा करने वाले हैं। दोस्तों कौन सी बुक से पढ़ें आप लोग ये भी पूछते हैं, प्रैक्टिस सेट कहाँ से लगाएं, कितने घंटे पढ़ें जो सिलेक्शन हो, ऑफलाइन पढ़ें या ऑनलाइन पढ़ें या लाइब्रेरी में जाके पढ़ें, कैसे पढ़ें। दोस्तों आपके सारे सवालों का जवाब इस वीडियो में आपको मिलने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा देरी करते ना हम आपको बताते हैं सबसे पहले कौन सी बुक से पढ़ें। दोस्तों हम आपको बता दें आपके पास कोई भी बुक तो होगी, आप लोग अगर कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो आपके पास कोई भी बुक होगी, जैसे Hindi और Math, Reasoning, GK, ये चार बुक तो आप लोगों के पास होनी चाहिए। पहले आप लोग कोई भी राइटर की हो, सभी लेखकों की अच्छी से अच्छी बुक होती हैं। हम ये बुक्स का प्रमोशन नहीं कर रहे हैं कि कोई आपको बुक्स बताएं। दोस्तों आप लोगों के पास जो भी बुक है वो ही आपको बेस्ट है, वही बुक्स को आप लोग पाँच से छः बार, मतलब हर बार वही पढ़िए, कोई अदर्स मैटर नहीं पढ़ने की ज़रूरत है। ओके दोस्तों, हर एक बुक क्या होती है आपको अपने आप में बेटर होती है। जो भी बुक है आप लोग उसी को बार बार रिवाइज़ करिए। और प्रैक्टिस सेट की बात करें, एक बार आप लोग सिलेबस पूरा कंप्लीट कर लें, उसके बाद प्रैक्टिस सेट कौन सा लगाएं, कहाँ से लगाएं। दोस्तों मैं तो ये कहता हूँ जितने भी मार्केट में प्रैक्टिस सेट हुए हैं, जिस जिस राइटर के प्रैक्टिस सेट हैं, आप लोग उन सभी प्रैक्टिस सेट को लगा डालिए और आप लोगों को ये पूछने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी कौन सा प्रैक्टिस सेट बेस्ट है। ओके दोस्तों, और ज़्यादा नहीं प्रैक्टिस सेट होते हैं, दस से बीस प्रैक्टिस सेट होते हैं दोस्तों, और का सौ से पचास रुपये का बिल मिल जाता है दोस्तों। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे तभी आप लोगों का स्कोर अच्छा होगा। कितने घंटे पढ़ें ये दोस्तों आप लोग का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हम तो दोस्तों ये कहते हैं कि आप लोग, कोई मैं ये नहीं कहता कि आप बारह घंटा पढ़ें या अठारह घंटा पढ़ें, आपका जितना दिल कहता है उतना पढ़ें, मतलब जितनी देर पढ़ें उतनी देर ना कोई मैसेज, ना कोई चैटिंग, ना कोई कॉलिंग, कुछ नहीं। पढ़ाई का माहौल होना चाहिए, चाहे आप चार ही घंटा क्यों ना रेगुलर पढ़ें, लेकिन हाँ जितना पढ़ते हैं, अगर एक Hindi में आप लोगों ने तीस मिनट दिया तो इसमें रोज़ तीस मिनट देना, मतलब रेगुलरिटी बनाए रखना है। डेली हर एक सब्जेक्ट को उतना ही टाइम देना है, चाहे जैसे टाइम निकाल के दें। ओके दोस्तों, अगर आपका टाइम छूट रहा है किसी कारणवश नहीं कर पाएँ तो आप लोग उसे एडजस्ट करें अगले दिन। इस तरह से आप लोगों को स्टडी करनी है और उसके बाद आप लोग प्रैक्टिस जब लगाएंगे तो आपका दोस्तों स्कोर ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा दोस्तों। और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कराएं। आपको टेन के सब्सक्राइबर तक आपसे बताया गया कि आपके जल्दी से दस हज़ार सब्सक्राइबर होने वाले हैं। उसके बाद हम आप लोगों को Hindi की चैप्टर वाइज वीडियो प्रोवाइड कराने वाले हैं। दोस्तों हम Hindi इस तरह से पढ़ाएंगे कि आप लोगों ने अभी तक कहीं नहीं पढ़ी होगी, इस तरह से Hindi आप लोगों को अपने नोट्स के ज़रिए से कराने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, आप लोगों को कुछ इस सिलेबस के बारे में बता दें कि radio operator, police workshop, UP police workshop assistant के लिए सिलेबस क्या है। तो चलिए नेक्स्ट पेज में देखते हैं। इसका सिलेबस दोस्तों है आपका सामान्य Hindi इसमें पूछी जाएगी, सामान्य ज्ञान और विज्ञान, संख्यात्मक संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता परीक्षा, मानसिक अभिरुचि, बुद्धिलब्धि परीक्षा, तार्किक परीक्षा। मतलब इसमें Hindi से सौ अंक आएंगे, विज्ञान और सामान्य ज्ञान से सौ अंक आएंगे और संख्यात्मक मानसिक योग्यता मतलब गणित से सौ अंक आएंगे और ये Reasoning से सौ अंक। मतलब आपका पूरा UPSI वाला सिलेबस रहने वाला। चार सौ अंकों का दोस्तों आपका क्या होगा, चार सौ अंकों का पेपर होगा, जिसमें आपको दोस्तों पचास परसेंट तो हर एक सब्जेक्ट में लाना ज़रूरी है। पचास परसेंट आपको हर एक सब्जेक्ट में अंक लाना ज़रूरी है। ओके दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप लोगों ने ये समझ लिया होगा। और जैसा कि दोस्तों आप लोगों का ज़्यादा से ज़्यादा एग्ज़ाम कब होगा, ये आप लोगों का क्वेश्चन रहता है कि मैम बताइए UP police radio operator का एग्ज़ाम कब होगा। तो दोस्तों हम आप लोगों को बता दें कि UP police radio operator का एग्ज़ाम्स कब होगा। जैसा कि ये नव भारत टाइम्स की न्यूज़ में आपको न्यूज़ में आया था कि चौबीस सौ तीस पदों के लिए चौबीस सौ तीस पदों के लिए आए साढ़े चार लाख आवेदन। मतलब दोस्तों इसमें कितने चौबीस सौ तीस पद थे और इसमें कितने लोगों ने आवेदन आवेदन किया, साढ़े चार लाख लोगों ने आवेदन किया। रेडियो विभाग में विभिन्न पदों पर आई चौबीस सौ तीस भर्तियों के लिए साढ़े चार लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। जून के आखिरी, दोस्तों सुनिएगा यहाँ पे न्यूज़, जून के आखिरी या जुलाई के पहले सप्ताह से भर्ती की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। मतलब एग्जाम डेट आपके जून के पहले सप्ताह, सॉरी जून के आखिरी सप्ताह या फिर जुलाई के पहले सप्ताह से भर्ती प्रक्रिया स्टार्ट हो जाएगी। दोस्तों आप लोग एग्जाम्स के बारे में पूछा करते हैं, तो दोस्तों हम आप लोगों को बता दें कि आपकी तैयारी हो गई है, क्या आपकी तैयारी हो गई जो एग्जाम्स के बारे में इतना पूछा करते हैं। दोस्तों हम प्रैक्टिस सेट करवा रहे हैं, उन प्रैक्टिस सेट को अटेम्प्ट करिए और ऐसे प्रैक्टिस सेट करवा रहे हैं दोस्तों। और आप लोगों का सिलेबस भी बहुत जल्द स्टार्ट होने वाला है, पूरा सिलेबस हम कराएंगे Hindi का चैप्टर वाइज। दोस्तों आप लोगों से हम वादा करते हैं कि टॉप थर्टी सेवन क्वेश्चंस अगर पूछे जा रहे हैं UP पुलिस में तो आप लोग पैंतीस प्लस तो करके आएंगे ही। और हम तो ये कहते हैं अगर अच्छे से और पढ़ेंगे तो आप लोग सैंतीस बटा सैंतीस पूरे मार्क्स अटेम्प्ट करेंगे। ओके दोस्तों, तो उम्मीद करते हैं दोस्तों ये चीज़ें सब आपको समझ में आए होंगी। तो ज़्यादा हर एक वीडियो में आप लोगों को कमेंट करने की ज़रूरत है नहीं कि मैम कब पे एग्ज़ाम होगा और कब क्या होगा। अपना आप लोग पढ़ते रहिए, बस हम आप लोगों से यही कहते हैं।
अपना चुपचाप पढ़ते रहिए और अच्छे से प्रैक्टिस भी करते रहिए। ओके दोस्तों, आपका एग्ज़ाम्स जब होगा तो आप लोगों को खुद ही पता हो जाएगा, किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है कि आप लोग चार जगह वीडियो देखते हैं, वहाँ हर एक वीडियो में आप लोग कमेंट करते हैं सर का इसका एग्ज़ाम कब होगा, उसका एग्ज़ाम कब होगा, तो आप लोग अपना टाइम वेस्ट करते हैं। दोस्तों हम आप लोगों को यही वीडियो में जानकारी देना चाहते थे कि आप लोग अपना ज़्यादा टाइम ना बर्बाद करें और अच्छे से अपनी स्टडी करते रहें। ओके दोस्तों, और बुक्स वुक्स की बात रही तो हर एक बुक्स अपने आप में बेस्ट होती है, प्रैक्टिस सेट अपने आप में बेस्ट होता है। पढ़ने के लिए तो वो आपके ऊपर डिपेंड है कि आप छः घंटे बैठ सकते हैं, चार घंटे बैठ सकते हैं, आठ घंटे बैठ सकते हैं, मतलब जितनी देर टाइम दीजिए आप लोग चार घंटे ही क्यों ना पढ़िए, आप लोग चार घंटे बिल्कुल अपना पढ़ाई पे स्टडी पे पूरा फोकस होना चाहिए, ना कि आपका कोई मैसेज आ गया टेलीग्राम व्हाट्सअप मैसेज आ गया बस चैट चालू आपकी, ये कुछ नहीं होना चाहिए। चार घंटे सिर्फ सिर्फ अपनी स्टडी। आप लोग दोस्तों अधिकतर गांव से बिलोंग करते हैं, दोस्तों हम भी गांव से ही हैं, कैसे स्टडी करना है हम भी अच्छे समझते हैं। हर व्यक्ति के पास आपका इस समय तो खेतों में काम चल रहा है तो कुछ पढ़ाई कम हो पा रही है, ये भी लोग आप लोग कमेंट किया करते हैं कि हमारे ये कट रहे, गेहूँ कट रहे, वो कट रहे। दोस्तों ये सब बहानेबाजी छोड़िए, गेहूँ कोई दोपहर में नहीं काटता, दोपहर में दो घंटे निकालिए, शाम को दो घंटे निकालिए, इस तरह से आप लोग चार घंटे का तो टाइम टेबल बनाकर पढ़ ही सकते हैं। ओके दोस्तों, और ज़्यादा आप लोगों से हम नहीं ये कहेंगे, रिकमेंड करेंगे कि आप लोग यूट्यूब पर ही आप लोग रहें। सबसे पहले आप लोग तो अपनी सेल्फ स्टडी पे ज़्यादा फोकस करें, यूट्यूब को सिर्फ आप लोग बनाइए सहारा डाउट्स के लिए। अगर कोई डाउट्स आपका है तो वो आप लोग अपने नोटबुक में डाउट नोट करें और अपना यूट्यूब पे आकर वो सर्च करें और वो डाउट्स को क्लियर कर लें। ओके दोस्तों, हम आप लोगों से अपना क्लास के बारे में नहीं कहते हैं कि आप लोग हमारे ही क्लास को देखें, हमारे चैनल को ही सब्सक्राइब करें। हम तो ये कहते हैं कि जब आपको हमारे वीडियो पे कुछ अच्छा लगे कि हाँ बंदा सही करा रहा है तो आप लोग उसे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों तक भी शेयर करें और वीडियो को लाइक भी किया करें। ओके दोस्तों, और ज़्यादा से ज़्यादा अगर जल्दी से सब्सक्राइब करा देंगे, दस हज़ार सब्सक्राइबर जितनी जल्दी हो जाएंगे उतनी जल्दी आप लोगों को Hindi की बेस्ट क्लास देखने के मिलेगी। ओके दोस्तों, तो फिर चलते हैं, आपको ज़्यादा समय न बर्बाद करते हुए आपको मिलेंगे अगली क्लास में। दोस्तों जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया था कि ये इवेंट तो मैम के लिए बनाया गया था, लेकिन मैम को तो जानते हैं कि मैम Uttar Pradesh_police में हैं इस समय कार्यरत, उनको इतनी ज़्यादा व्यस्तता होने के कारण आप लोगों के बीच वो इस क्लास के बारे में, इस वीडियो के बारे में आपको नहीं बता पाई। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपके सारे डाउट्स ख़त्म हो गए होंगे। जैसा कि आप लोग हमेशा पूछा करते थे UP police radio operator exam कब होगा, तो हमने आपको दोस्तों सभी चीज़ें बता दी बारी बारी से, इसका सिलेबस के बारे में बताया कि कितने अंक का कौन सा चैप्टर से पूछा जाएगा, इसमें सब्जेक्ट से पूछा जाएगा। दोस्तों सामान्य Hindi आपकी सौ अंक की आएगी, सामान्य विज्ञान और विज्ञान आपकी सौ अंक की आएगी, संख्यात्मक एवं मानसिक योग्यता सौ अंक की, और ये Reasoning भी आपकी सौ अंक की आएगी। ओके दोस्तों, जैसा कि आपको बताया कि इसका एग्जाम्स कब होगा, जून के आखिरी या जुलाई के पहले सप्ताह में भर्ती प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। ओके दोस्तों, तो चलिए फिर आपको मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।
धन्यवाद।